Morning everyone. We are starting chapter 14 People who help, help us. लोग जो हमारी हेल्प करते हैं। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कौन कौन से लोग ऐसे हैं जो हमारी हेल्प करते हैं। हमारी कम्युनिटी में कुछ लोग ऐसे हैं जिनका occupations are not only for earning money पैसे कमाने के लिए नहीं है but also for helping others दूसरों की हेल्प करने के लिए भी है। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कि कुछ ऐसे लोग उनके बारे में पढ़ेंगे जो हमारी हेल्प करते हैं और हमारी लाइफ को और कंफर्टेबल बनाते हैं। तो सबसे पहले है डॉक्टर। डॉक्टर्स क्या करते हैं? जो बीमार लोग होते हैं या जिनको चोट लग जाती है उनका ट्रीटमेंट करते हैं, उनको उनका उपचार करते हैं। वो उन्हें मेडिसिन्स देते हैं, इंजेक्शन्स देते हैं और उनके घावों पर घावों को साफ करते हैं और उनको बताते हैं कि उन्हें क्या खाना चाहिए, क्या खाना है और क्या नहीं खाना है। They also help to protect people from disease like polio by giving vaccines. वे लोगों की लोगों को प्रोटेक्ट करते हैं बीमारियों से। कौन सी बीमारियों से? पोलियो जैसी बीमारियों से भी उनको वैक्सीन लगाकर। जैसे अभी कोरोना की वैक्सीन आ गई है तो कोरोना का भी वैक्सीन लग रहा है ना। वैक्सीन यानी क्या होता है? टीका। वो लगाकर भी उनकी सुरक्षा करते हैं। A doctor works in a hospital, health care और अ क्लिनिक। क्लिनिक में काम करते हैं, हेल्थ केयर सेंटर में काम करते हैं और हॉस्पिटल्स में काम करते हैं। Villages in India have health centre. जो गांव होते हैं इंडिया के, वहां पर क्या है, हेल्थ सेंटर्स हैं। उनको P H Cs, primary health centres, primary health centres जो है उनके डॉक्टर्स द्वारा उनको देखा जाता है। इन गांवों में क्या होता है, the government send some dispensary, mobile dispensaries. A mobile dispensary is a van carrying doctors. मतलब जिन गांवों में ये हेल्थ सेंटर्स नहीं होते हैं वहाँ पर एक सरकार क्या करती है, मोबाइल डिस्पेंसरी भेजती है। उसमें क्या होता है, एक वैन होती है जिसमें डॉक्टर होते हैं, नर्सेज होती है और मेडिसिन्स होती हैं, जो कि जिन एरिया में वहाँ पे वो कैंप लगाते हैं और उन लोगों को की हेल्प करते हैं। जैसे ये देखो, ये वैन है, इसमें मेडिसिन्स है, ये डॉक्टर हैं, ये एक जगह कैंप लगाते हैं और इनको फिर आ, इनका कैंप में ट्रीटमेंट करते हैं। Cities usually have hospitals where people can go for treatment. शहरों में क्या होता है, ज़्यादातर जगह हॉस्पिटल्स होते हैं जहाँ पर लोग जाकर अपना ट्रीटमेंट कराते हैं। वहाँ पे बहुत सारे डॉक्टर्स और नर्सेज होती हैं। जैसे लोगों लोग जो हैं उनको बहुत ज़्यादा हर्ट व चोट लगी है या बहुत ज़्यादा बीमार हैं तो वे जाकर हॉस्पिटल में रहकर भी अपनी देखभाल करा सकते हैं। जैसे होता है ना, एडमिट करा लेते हैं, जिनकी बहुत ज़्यादा हालत ख़राब हो जाती है वो एडमिट हो जाते हैं हॉस्पिटल में और फिर उनका ट्रीटमेंट चलता है दो तीन दिन तक। तो ऐसे भी हेल्प करते हैं। We go to different doctors for different types of problem. जैसे हमें अगर दांत की प्रॉब्लम है तो हम डेंटिस्ट के पास जाएँगे। अगर हमें कोई ऑपरेशन कराना है तो हम सर्जन को दिखाएँगे। Animals too can fall sick और गेट हर्ट। जानवर भी बीमार होते हैं और उनको भी चोट लगती है। We go to veterinary doctor for the treatment of animals. Animals के डॉक्टर को क्या कहा जाता है? वेटरनरी डॉक्टर्स कहा जाता है। अब है टीचर। टीचर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारी लाइफ में। वे हमें सिर्फ कैसे लिखना है और कैसे पढ़ना है ही नहीं सिखाते, but also help us in learning about many different things. लेकिन हमें बहुत सारी चीज़ों को सीखने में भी हेल्प करते हैं। टीचर्स टीच डिफरेंट सब्जेक्ट, अलग अलग सब्जेक्ट पढ़ाते हैं, जैसे history, geography, math, science, painting, singing, dancing. They make learning interesting and easy to understand. वो सीख जो लर्निंग है उसको इंटरेस्टिंग बनाते हैं और समझने कैसे हम इजीली उस चीज़ को समझ सकते हैं वो हमें सिखाते हैं। They also help us to learn good manners. वो हमें अच्छी आदतें सिखाते हैं, अच्छे वैल्यू सिखाते हैं, सच एज बीइंग पंक्चुअल, जैसे टाइम पे आना, पंक्चुअल होता है ना, समय के पाबंद, हेल्पिंग ईच अदर, एक दूसरे की हेल्प करना, शेयर करना, दूस बड़ों की रेस्पेक्ट करना, ये सब हमें कौन सिखाते हैं? टीचर्स सिखाते हैं। On five September every year we celebrate Teachers Day. हम हर साल पाँच सितंबर को टीचर्स डे मनाते हैं और टीचर्स की रेस्पेक्ट करते हैं। नेक्स्ट है postman. The Indian Postal Department covers the entire country and postman delivers letter, parcel, money order, etcetera. जो पोस्टमैन होता है, पोस्टल डिपार्टमेंट जो होता है वो सारी कंट्री में है, हमारे पूरे इंडिया में है। पोस्टमैन क्या करता है? लेटर्स देता है, पार्सल देता है, मनी ऑर्डर आता है किसी का वो देते हैं। जब हमें किसी को कोई लेटर या कार्ड देना होता है तो हम पोस्ट बॉक्स और लेटर बॉक्स में डाल देते हैं। पोस्टमैन क्या करता है? उसको कलेक्ट करता है पोस्ट ऑफिस से और फिर and takes it to the post office, post office ले जाता है। वहाँ पर letters are sorted and then sent to different post offices according to the address. जिस जैसे जैसे एड्रेस होता है वैसे ही उस एड्रेस के हिसाब से अलग अलग एड्रेस पर वो पोस्ट, ये जो लेटर्स होते हैं वो भेज दिए जाते हैं। Postal workers in these post office collect them and the postman deliver them. जो वर्कर्स होते हैं वो उनको कलेक्ट करते हैं और जो पोस्टमैन होता है वो उसको जगह जगह जाकर डिलीवर करता है। पोस्टमैन का जॉब जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट जॉब है। Villages in India depend on postman to get letters, money orders and parcels to them. In India इन विलेजेस गाँवों में क्या होता है, गाँवों में ज़्यादातर ये लेटर्स, मनी ऑर्डर्स और पार्सल्स कौन पहुंचाता है? पोस्टमैन ही पहुंचाता है। अब है पुलिसमैन। पुलिसमैन भी का भी बहुत इंपॉर्टेंट जॉब है। He helps to keep and maintain law and orders. He make sure no one breaks the law. Law वो आ, उसको ध्यान रखना होता है कि कोई भी कानून को ना तोड़े तोड़े। वो चोरों को पकड़ता है। He help keeps crowd under control during fairs and festivals. मेले लगते हैं और त्यौहार होते हैं, उसमें वो ध्यान रखते हैं कि ज़्यादा भीड़ जो है वो अंडर कंट्रोल ही रहे, मतलब भीड़ में कुछ लड़ाई झगड़ा ना हो, सब सही रहे। He keeps us safe. Policeman हमें सेफ रखता है, सुरक्षित रखता है, हमारी सुरक्षा करता है, हमारी प्रॉपर्टी की सुरक्षा करता है। Policeman works in a police station. Police station में काम करता है। जब भी लोगों को कोई कंप्लेन होती है, जैसे चोरी की कंप्लेन इन अ हाउस और on the road, they go to a police station for help. कोई भी प्रॉब्लम होती है, जैसे गाड़ी चोरी हो गई या कुछ भी हो गया, तो हम कहाँ जाते हैं? पुलिस स्टेशन जाते हैं। A policeman who control traffic in cities is known as a traffic policeman. जो पुलिसमैन ट्रैफिक को कंट्रोल करता है वो ट्रैफिक पुलिसमैन कहलाता है। Traffic policeman make sure car, buses etcetera move smoothly on the roads. वो क्या देखता है कि कार, बसेस ये सब रोड पर स्मूथली रन करें, जैम, ट्रैफिक का जैम ना हो और रोड एक्सीडेंट्स ना हो। अदर प्रोफेशंस, अब है दूसरे प्रोफेशंस, और भी प्रोफेशंस है हमारी कंट्री में, जैसे फायरमैन। तो fire brigade is a is called whenever there is a fire. जब कहीं कहीं पर आग लग जाती है तो फायर ब्रिगेड को बुलाया जाता है। तो फायर ब्रिगेड से फायरमैन निकलता है और वो क्या करता है, आग को बुझाता है। जैसे हमारे घर में आग लग गई, दुकान में आग लग गई, ऑफिस में आग लग गई, तो फायरमैन आता है और वहाँ फायरमैन आता है और आग को विद सॉरी क्या है, fireman use fire trucks with water hoses to put out fires and ladders to help rescue people from buildings. वो लोगों को बिल्डिंग में जैसे अगर कोई फंसे हुए लोग, उनको भी बचाते हैं और आग भी बुझाते हैं। इलेक्ट्रिशियन, इलेक्ट्रिशियन की helps us by fixing electrical things like lights, fans, coolers etcetera. वो लाइट, फैन, कूलर इन सब में कोई भी प्रॉब्लम है उसको ठीक करके जाते हैं। Plumber sorry, we need to call a plumber whenever there is a problem with the water and drainage system in kitchens, bathrooms, like leaking pipes, broken taps. जब हमारे घर में कोई पानी की या नाले की कोई समस्या है, जैसे कि किचन में या बाथरूम से पानी नहीं निकल रहा है, पाइप लीक हो रहा है या नल टूट रहे हैं, तो हम किसको बुलाते हैं? प्लम्बर को बुलाते हैं, वो ये सब ठीक करता है। नाउ है cobbler. We go to a cobbler to mend shoes and slippers. हमारे चप्पल या जूते टूट जाते हैं या उनमें कुछ सोल टूट निकल जाता है, तो हम किसके पास जाते हैं? कॉबलर यानी मोची के पास जाते हैं। अब हो गया ये चैप्टर, इसका बुक वर्क और कॉपी वर्क आपको करना।